हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैं आपको करवा रहा था जीके का पोर्शन, जिसमें मैं आपको पॉलिटिकल साइंस मैंने आपको करवाया था। उसके साथ साथ मैंने आपको बोला था कि आपका इतिहास और ज्योग्राफी भी मैंने आपको स्टार्ट करवा दूंगा। तो जिसमें मैं आपको पॉलिटिकल साइंस और ज्योग्राफी तो करवा ही रहा था, आज हमारा इतिहास यानी कि हिस्ट्री भी मैंने आपका स्टार्ट कर दिया गया है। ओके, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि इतिहास में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं और कहाँ कहाँ से आपका पेपर बनता है। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो ध्यान रखिएगा, आज हमारी जो पहली क्लास है इतिहास की, तो हम इतिहास का बेस समझेंगे कि इतिहास का कहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस है और किस प्रकार से हमारे इतिहास से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन तो आपका यहाँ पर मेन यहीं पर पूछा जा सकता है कि फादर ऑफ हिस्ट्री यानी कि आपके इतिहास के जनक किसको माना जाता है। तो एक हेरोडोटस नाम के एक व्यक्ति थे, उनको ही इतिहास का जनक माना जाता है। फादर ऑफ हिस्ट्री का क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा फादर ऑफ हिस्ट्री हेरोडोटस को कहा जाता है। ओके, अब बात कर लेते हैं इतिहास, आखिर इतिहास है क्या। तो देखो, जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे हमारे सारी चीज जो बीता हुआ समय है ना, वही हमारा इतिहास हो सकता है और होता भी है। ओके, जैसे कि आपके कल की चीजें, वो क्या होगी आपकी, वो आपकी पूरी की पूरा भूतकाल हो गया, भूतकाल मतलब इतिहास हो गया। तो वही सारी चीजें जैसे जैसे समय बीतता गया पुरानी चीजों को हम इतिहास के रूप में मानने लगे। लेकिन जैसे जैसे हम पुरानी चीजों को कोई सबूत ना हो तो हम उस चीज को साबित कैसे करेंगे, इसलिए अब इतिहास को कुछ चीजों को साबित कर चुके हैं, हम उसी को ही इतिहास मानते हैं। तो किन किन चीजों से साबित करा जा चुका है, तो देखो ये तीन चीजें जो मोस्ट प्रोबेबली आपसे पेपर में पूछा जा सकता है। पहला आर्कियोलॉजी यानी कि पुरातत्व, यानी कि जब खुदाई करी जाती है तो खुदाई में आपके जो पुराने जमाने के बर्तन, पुराने जमाने की मूर्तियां वगैरह निकली थी, उसके अनुसार आपके जो स्रोत होते हैं इतिहास के, उसको माना गया था इतिहास का। दूसरा है आपका लिटरेचर यानी कि साहित्य, यानी कि पुराने जमाने में भी कोई ना कोई व्यक्ति पढ़ा लिखा होगा जिसने किसी ना किसी तरीके का साहित्य, किसी ना किसी तरीके के लिटरेचर, किसी ना किसी भाषा का उपयोग करके लिखा होगा, तो उस चीज के जो मिलती है उस चीज पर। और तीसरा आपका डिस्क्रिप्शन यानी कि जो आपके मिले हुए स्रोतों के अनुसार जो आपके साइकोलॉजिस्ट या आपके जो मेन विद्वान होते हैं, जो आपके पूरे के पूरे इतिहास के स्रोत का खोज करते हैं, उनके द्वारा जो किताब लिखी गई है उन सबूतों पर हम इतिहास को मानते हैं। ओके, तो ये तीन चीजें आपके मेन जो इतिहास के स्रोत के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ये तो हो गया आपके इतिहास के स्रोत के बारे में। चलिए अब बात कर लेते हैं इतिहास के भाग के बारे में। तो इतिहास के तीन भाग होते हैं, कौन-कौन से? Pre history, proto history and history, जिसको आप हिंदी में प्राक् इतिहास, अर्ध इतिहास और इतिहास कहते हो। तो ज़्यादा आपके जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं पेपर में वो आपके इतिहास यानी कि हिस्ट्री से पूछे जाते हैं। ओके, तो हम तीनों को विस्तारित से बात करेंगे। जैसे कि आपका पहला Pre history. Pre history क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा प्राक् इतिहास वो आपका गुजरा हुआ समय जिसके बारे में आपका कोई भी लिखित जानकारी या लिखित सबूत नहीं मिला। समय तो बीता है लेकिन उसके बारे में कोई सबूत नहीं है हमारे पास कि वो समय बीता है या नहीं बीता है। यहाँ से आपके कुछ क्वेश्चन हैं आपके, वो लिमिटेड क्वेश्चन है, 10 से 12 क्वेश्चन मैं अभी आपको बता दूंगा। आज हम Pre history को ही पढ़ेंगे, ओके। उसके अलावा आज तक यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। अब बात करें प्रोटो हिस्ट्री के बारे में, तो प्रोटो हिस्ट्री आपके वह का बीता हुआ समय है जिसके बारे में सबूत तो मिले हैं लेकिन उसको आज तक कोई समझ नहीं पाया, इसलिए इस यहाँ से तो आपका बिल्कुल ही क्वेश्चन नहीं बनता है। क्यों? क्योंकि जब इसको कोई समझ ही नहीं पाया है तो वहां से क्वेश्चन बनने का तो कोई चांसेस ही नहीं होते हैं, ओके। अब लास्ट आता है आपका हिस्ट्री यानी कि इतिहास। यहाँ पर आपके सबूत भी मिले हैं, लोग इसे समझ भी पाए हैं और लोगों ने इसको आगे बढ़ाया भी है। यहाँ से तो आपके भर भर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इतिहास को हम तीन भागों में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। कौन कौन से भागों में? तो पहला इतिहास होगा आपका प्राचीन यानी कि जिसे आप एशियंट कहते हो, दूसरा होगा आपका मध्यकालीन यानी कि मिडिल एज, और तीसरा होगा आपका आधुनिक इतिहास यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री, ओके। तीनों का समय ध्यान रखिएगा। प्राचीन इतिहास का जो समय होता है वो 2500 बीसी से लेकर 1000 एडी तक होगा। अब यहाँ पर कई बच्चे परेशान हो जाएंगे कि सर 2500 से लेकर 1000 मतलब पहले बढ़ा हुआ है और फिर जाके घट गया है, तो ऐसा क्यों है? जैसे कि आपका एक के बाद दो, दो के बाद तीन आता है, तो यहाँ पर 2500 पहले आया और एक हज़ार बाद में आया। यहाँ पर समझने की बात एक ये है, आपने देखा होगा जब भी आप ग्राफ बनाते हो तो ग्राफ में आपका माइनस टू और माइनस थ्री लिखा हो तो इसमें से आप बड़ा किसको मानोगे? तो माइनस टू को बड़ा मानोगे, माइनस थ्री का तो बड़ा नहीं मानोगे ना। तो ये आपका उल्टा समय है यानी कि पहले का समय है, बिफोर क्रिस्ट। बीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? बिफोर क्रिस्ट, ओके। तो यानी कि जो आप ईसा मसीह थे उनको दबाने से पहले का समय था ये, ओके। तो प्राचीन इतिहास का जो समय होता है आपका 2500 बीसी से लेकर 1000 एडी तक है। मध्यकालीन इतिहास का जो समय था आपका 1000 एडी से लेकर 1707 एडी तक था, और मॉडर्न यानी कि आधुनिक इतिहास का जो समय काल था वो 1707 से लेकर आज तक का यानी कि जो टिल डेथ है वहां तक चलेगा, ओके। तो इतिहास की जो हम बात करेंगे वो इन तीन इतिहास के बारे में बात करेंगे, लेकिन आज जो मैं पढ़ाने वाला हूं आपको वो पढ़ाऊंगा प्राक् इतिहास यानी कि Pre history के बारे में। यहां से कुछ लिमिटेड क्वेश्चन है, हर बार वही रिपीट पूछे रहते हैं, उनको समझा देता हूं। तो जैसे मैंने आपको बताया था वह गुजरा हुआ समय जिसके बारे में कोई लिखित जानकारी नहीं मिली है उसको बोला जाता है प्राक् इतिहास, ओके। अगर एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, अगर आप थियोरेटिकल पेपर दे रहे हो तो अगर आपसे पूछा जाए कि इतिहास क्या है, हम इतिहास किसको मानते हैं, तो ध्यान रखिएगा इतिहास वह है जो कि हमारे भारत के गजट बुक में, ध्यान रखिएगा गजट बुक में परिष्कारित है या लिखित है, ओके। गजट बुक का नाम ध्यान रखिएगा क्योंकि सारे स्रोत कहां से मिले हैं इतिहास के, वो गजट बुक से ही मिलते हैं भारत के, ओके।
अब बात कर लेते हैं प्राक् इतिहास में आपका कौन-कौन सी घटनाएँ घटी थी। तो ध्यान रखिएगा Pre history को एक और नाम से जाना जाता है जो कि आपका पाषाण काल। अगर आपसे पूछा जाए कि पाषाण काल किसे कहा जाता है तो Pre history को ही कहा जाता है। और इसको भी कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में। कौन कौन से? पहला आपका पूरा पाषाण यानी कि आपका फिलोलेटिक्स, दूसरा आपका मध्यकालीन यानी कि मेसोलिटिक्स, और लास्ट है आपका नव पाषाण यानी कि न्यूलेटिक्स। ओके, तो इन तीन कालों में बांटा गया आपके पूरा पाषाण काल को, जो कि इसका समय काल है आपका पूरा पाषाण काल का 20 लाख साल पहले से लेकर 12000 वर्ष पूर्व। समय जो बता रहा हूं मैं आपको ध्यान रखिएगा, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि पूरा पाषाण काल का समय क्या था। तो 20 लाख से लेकर 12000 वर्ष पूर्व जो समय था हमारा वो आपका पूरा पाषाण काल का था। मध्यकाल का जो समय था वो 12000 से जैसे ही खत्म हुआ तो आपका मध्यकाल का समय शुरू हुआ। 12000 से लेकर 10000 का जो समय काल था वो आपका मध्यकाल का था। और नवपाषाण काल का जो समय था वो 10000 से लेकर 4500 वर्ष पूर्व का जो समय काल था वो आपका नवपाषाण का काल था। ओके, अब तीनों को विस्तारित में समझते हैं। पहला मैं आपको बता देता हूं पूरा पाषाण काल यानी कि फिलोलेटिक्स के समय आपके क्या-क्या घटनाएं हुई थी। तो ध्यान रखिएगा मानव की जो उत्पत्ति हुई थी वो आपके पूरा पाषाण काल यानी कि जो आपका फिलोलेटिक्स है पूरा पाषाण काल से समय के पहले, बहुत पहले की घटना है ये। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि मानव की उत्पत्ति या मानव का जनक कब हुआ था तो वो आपका छप्पन लाख वर्ष पूर्व पहले। पूरा पाषाण का समय काल मैंने क्या बताया 20 लाख, लेकिन मानव की उत्पत्ति कब हुई थी छप्पन लाख वर्ष पहले। ओके, तो बहुत पहले की घटना है। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि मानव की उत्पत्ति कहां पर हुई थी और कब हुई थी। तो छप्पन लाख वर्ष पूर्व पहले मानव की उत्पत्ति हुई थी, कहां पर? अफ्रीका के बीचों बीच, यानी कि जो अफ्रीका है वहां पर आपकी मानव की सबसे पहले उत्पत्ति हुई थी। ओके, दूसरा आपका आग की खोज। अगर आपसे पूछा जाए कि आग का आविष्कार या आग की खोज कौन से काल में हुई थी तो पूरा आपका पूरा पाषाण काल में ही आपकी आग की खोज हुई थी। कब? तो चालीस हजार वर्ष पूर्व पहले आपकी आग की खोज हुई थी। ओके, तो वो था आपका पहला काल जो कि पूरा पाषाण। अब बात कर लेते हैं मध्य पाषाण काल की। तो मध्य पाषाण काल में क्या हुआ था? तो यहाँ पर कोई भी ज्यादा मेन घटनाएं नहीं घटी थी, बस डायरेक्टली ये पूछा जाता है कि आपका जलवायु परिवर्तन कौन सा समय काल था। तो मध्य पाषाण काल जो था वो समय जलवायु परिवर्तन का समय काल था। ओके, अब बात कर लेते हैं नवपाषाण काल की। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बहुत बार पूछे जा चुके हैं। जैसे कि नवपाषाण काल में ही आपकी किसकी शुरुआत हुई थी? कृषि की शुरुआत हुई थी। तो डायरेक्टली अगर आपसे कुछ क्वेश्चन पूछा जाए कि कृषि यानी कि खेती की शुरुआत कौन से काल में हुई थी, तो नवपाषाण काल में हुई थी 8000 वर्ष पूर्व। ओके, दूसरा क्वेश्चन है आपका पहिए यानी कि जो व्हील होता है उसकी खोज कब हुई थी, तो वह वो भी आपकी नवपाषाण यानी कि जो पहिए की खोज हुई थी वो भी आपकी नवपाषाण काल में हुई थी पैंतीस हजार वर्ष पूर्व पहले। ओके, कब? पैंतीस हजार वर्ष पूर्व पहले। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार पूछा जा चुका है, तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। ओके, अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे पहले कृषि की शुरुआत यानी खेती की शुरुआत कहाँ हुई थी, तो मेहरगढ़ एक पाकिस्तान में जगह है, वहां पर सबसे पहले आपकी खेती की शुरुआत हुई थी, जिसको आजकल क्या बोला जाता है, सुलेमान एवं कीर्तक माउंटेन यानी कि पर्वत बोला जाता है। ओके, तो कहां पर शुरुआत हुई थी सबसे पहले खेती की, तो पाकिस्तान मेहरगढ़ के अंदर हुई थी। अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में भारत में कृषि की शुरुआत, ध्यान रखिएगा सबसे पहले पाकिस्तान मेहरगढ़ में हुई थी, और वर्तमान में भारत के अंदर पूछा जाए तो एक कोल्दीवा नाम की जगह है आपकी अहमदाबाद में, वहां पर आपकी सबसे पहले कृषि की शुरुआत हुई थी भारत के अंदर, जो कि सबसे पहले गेहूं और जौ को उगाया गया था। ओके, और इसी के साथ साथ में अगर आपको पूछे जाए कि ऐसी कौन सी सभ्यता है जो आपस में फल फूल रही थी एक समान समय पर, तो भारत, मेसोपोटामिया, मिस्र और ये चीन, ये चार सभ्यताएं ऐसी सभ्यताएं थी जो एक ही साथ फल फूल रही थी। तो ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जा चुके हैं नवपाषाण काल से। तो ये थे आपके कुछ क्वेश्चंस प्राक् इतिहास यानी कि Pre history से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके बारे में। ओके, तो ये एक छोटी सी वीडियो आज आपको बतानी थी कि आपके Pre history से किस किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहां से उसके बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे प्योर हिस्ट्री के बारे में, जो कि प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास से जो क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं बहुत सारे, चाहे आपका एसएससी का एग्जाम हो, यूपीएससी का एग्जाम हो, टेट का एग्जाम हो, किसी का भी एग्जाम हो, बहुत क्वेश्चन वहां से आपके आते हैं। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।